हेलो दोस्तों, दिख रही चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग के थर्ड सेमेस्टर के होने वाले ओपन बुक एग्जाम को लेके जो है इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस के ऊपर में आज हम चर्चा करेंगे कि कैसे आपको जो है ओपन बुक के माध्यम से जो है ऑनलाइन एग्जाम देना है, साथ में क्वेश्चन पेपर आपका कहाँ पे जारी किया जाएगा, जहाँ से आपको जो है वापस जो है अपना आंसर शीट लिख के जो है अपलोड करना है, साथ में ये आंसर शीट जो है PDF फाइल में अपलोड करना है या फिर जेपीजी में कैसे आपको जो है लिखना है, कितने घंटा आपको जो है मिलेगा आपको आंसर शीट जो है करने के लिए, साथ में जो है स्कैन करने के लिए, अपलोड करने के लिए, इसके लिए जो है कितना समय मिलेगा, तो पूरे डिटेल में आज हम यही चर्चा करने वाले हैं। और साथ में जो है किन किन बातों का आपको जो है ओपन बुक के एग्जाम के माध्यम में जो है आपको ध्यान रखना है, तो पूरे डिटेल में आज हम यही चर्चा करने वाले हैं। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को SCRIBE कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, 15 दिसंबर के बाद जो है थर्ड सेमेस्टर के ओपन बुक के माध्यम से जो है ऑनलाइन एग्जाम स्टार्ट होने वाला है और इसी को लेके जो है बहुत सारे छात्र जो है सवाल पूछने लगे हैं कि आखिर उनका एग्जाम जो है कैसे लिया जाएगा, आप इस पे जो है एक वीडियो बनाएं। तो दोस्तों, इसके लिए जो है आप गाइडलाइंस जो है रिलीज़ कर दिया गया था फिफ्थ सेमेस्टर के साथ ही, जो कि आप एस के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि S O L dot D U dot A C dot in है, इस पर जाके आप जो है ये गाइडलाइंस जो है देख सकते हो। तो इसके लिए जो है इंपॉर्टेंट नोटिस इन्फॉर्मेशन में आना है और यहाँ पे आप देख सकते हो सलाह केवल एस के सी बी सी एस मोड के परीक्षार्थियों के लिए। तो यही जो है गाइडलाइंस है जो कि थर्ड सेमेस्टर के ओपन बुक के माध्यम से जो है होने वाले एग्जाम है उसके लिए भी है और ये फिफ्थ सेमेस्टर के लिए भी था। तो इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं और आपको जो है बता देते हैं कि कैसे आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना है ओपन बुक एग्जामिनेशन का, और सारा जो है पूरे डिटेल में बताऊंगा। तो सलाह केवल एस के सी बी सी एस मोड के परीक्षार्थियों के लिए ओपन बुक परीक्षा OBE हेतु DU पोर्टल का उपयोग करने की जानकारी के लिए link S O L O B E dot U O D dot A C dot in. तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको जो है एस ओ एल के जो है ओपन बुक के एग्ज़ाम का जो है पोर्टल पोर्टल जो है नया लॉन्च किया गया है और ये जो है S O L O B E dot U O D dot A C dot in है। इस पर जाके आपको जो है लॉगिन करना होगा, यानी कि आपको पहले तो रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। इसके लिए आपके पास में ईमेल आईडी और चालू मोबाइल नंबर जो है होना चाहिए। ईमेल आईडी वही यूज करें जो करंट समय में आप यूज करते हो, जिसका जो है करते हो आप वही ईमेल आईडी वहाँ पे डालना है। यह सुनिश्चित करें कि आपके पास DU portal S O L O B E dot U O D dot A C dot in पर पंजीकरण के लिए एक सक्रिय ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर हो, यानी कि वही सेम बात कहा, कहा जा रहा है। चूँकि उत्तर पुस्तिका PDF फॉर्म सात एम बी से कम में होगी, इसलिए यह सलाह दी जाती है कि पेपर को स्कैन करने और उसकी PDF बनाने का अभ्यास करें। कई अच्छे मोबाइल एप्लीकेशन हैं जो कम फाइल आकार के साथ बहुत अच्छी गुणवत्ता में स्कैन करते हैं। यानी कि आपका जो आंसर शीट जो आप लिख लेंगे वो जो है आपको PDF के थ्रू जो है आपको अपलोड करना होगा और PDF जो है हर एक क्वेश्चन का कम से कम जो है सात एम बी या फिर उससे नीचे ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये इसमें कहा गया है।
और इसको लेके जो है पीडीएफ बनाना, कैसे बनाना है, इसको लेके कई एप्लीकेशन जो है आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। बाकी हम जो है डिस्क्रिप्शन में भी जो है डाल देंगे कि वहाँ पे आप जो है कैसे अपना जो है पीडीएफ जो है कम समय में क्रिएट करें, वो जो है आप वहाँ से देख सकते हो वीडियो। चौथा जो है कृपया पीडीएफ में पासवर्ड ना डालें, यानी कि बहुत सारे छात्र ये भी करते हैं कि पासवर्ड जो है डाल देते हैं पीडीएफ में और चेक करते समय उनका जो है चेक नहीं हो पाता है, तो ये ध्यान रखें आपको पासवर्ड जो है नहीं डालना है। पांचवा, सलाह दी जाती है कि प्रत्येक प्रश्न के नए पृष्ठ से शुरू करें, यह आपको स्कैन करने और चार चार अलग अलग पीडीएफ आसानी से बनाने में मदद करेगा। यानी कि इसमें यह कहा गया है कि सभी पेज को आपको जो है स्कैन करना है पहले तो, और उसके बाद जो है अलग अलग करके जो है आपको अपलोड करना है। पीडीएफ अपलोड करते समय विशेष ध्यान दें कि सही पीडीएफ ही अपलोड की जा रही हैं। कई विद्यार्थी इसमें गलती करते हैं और आखिरी समय में अपलोड करते समय अन्य पीडीएफ अपलोड कर देते हैं। इन गलती से बचने के लिए आप पीडीएफ फाइल बनाते समय ही उसका नाम अपनी सुविधा के अनुसार बदल सकते हैं। यानी कि इसमें यह कहा गया है कि आप जब पीडीएफ बनाएंगे तो उसका ध्यान रखें कि आप सही पीडीएफ ही जो है अपलोड कर रहे हैं, आपको जो है कोई दूसरा पीडीएफ नहीं अपलोड कर ले, और इसके लिए जो है आप अच्छा नाम जो है अपने सहूलियत के हिसाब से जो है क्रिएट कर लें। सातवां, चूँकि प्रत्येक उत्तर के लिए एक पीडीएफ फाइल बनानी होती है, इसलिए सुनिश्चित करें कि आपके प्रत्येक उत्तर की पहली सीट पर निम्नलिखित विवरण लिखे हैं। यानी कि हर एक पेपर पे जो है आपका जितने भी क्वेश्चन आपने बनाएंगे उसके हर एक पहले सीट पे जो है परीक्षा की तिथि और समय लिखना है, आपको परीक्षा रोल नंबर लिखना है। तीसरा जो है कार्यक्रम का नाम लिखना है, सेमेस्टर वर्ष लिखना है, यूनिक पेपर कोड लिखना है, ये सब आपको जो है क्वेश्चन पेपर पे मिल जाएंगे। फिर जो है पेपर का शीर्षक लिखना है। उसके बाद जो आठवां नंबर है, यह सुझाव दिया जाता है कि अपनी उत्तर पुस्तिका के प्रत्येक पृष्ठ के ऊपर निम्नलिखित विवरण लिखें: परीक्षा roll number, paper code, paper page number. ये जो है हर एक पेज पे आपको जो है लिखना है। कृपया उपरोक्त को छोड़कर कोई भी व्यक्तिगत जानकारी जैसे कि मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी उत्तर पुस्तिका पर ना लिखें। यानी कि ये जो है पर्सनल डिटेल आप, आपको जो है आंसर शीट पे नहीं लिखना है, यानी कि आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी या फिर जो है आपका रोल नंबर, ये सब जो है नहीं लिखना है। महत्वपूर्ण, खराब इंटरनेट कनेक्टिविटी, किसी भी अप्रत्याशित तकनीकी गड़बड़ी आदि के मामले में छात्रों को सलाह दी जाती है कि वे अपनी स्क्रिप्ट निर्दिष्ट समय अवधि परीक्षा लिखने के लिए तीन घंटे प्लस स्क्रिप्ट डाउनलोड करने और अपलोड करने के लिए एक घंटे के बाद भी छात्र दस्तावेज साक्ष्य के साथ ऑनलाइन पोर्टल पर स्क्रिप्ट जमा कर सकते हैं, जिसके लिए 60 मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। यानी कि आपका जो है टोटल एग्जाम जो लिया जाएगा आंसर लिखने का, वो जो है तीन घंटे का रहेगा। एक घंटा आपको दिया जाएगा जिसमें आपको जो है क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है, स्कैन करना है और वापस जो है अपलोड करना है। ये जो है यानी कि टोटल जो है आपको चार घंटा दिया जाएगा। और चार घंटे में अगर आप जो है ख़राब इंटरनेट कनेक्टिविटी के कारण जो है या कोई तकनीकी गड़बड़ी के कारण जो है अपलोड नहीं कर पाते हैं, तो आपको जो है इसके बाद जो है साठ मिनट का यानी कि एक घंटा का और समय दिया जाएगा, जिसमें आपको जो है सबूत के साथ में जो है अपना आंसर शीट जो है अपलोड करना होगा आखिरी एक घंटे में, यानी कि पाँचवा घंटा में।
यदि समस्या बनी रहती है तो छात्र ईमेल द्वारा स्क्रिप्ट जमा कर सकते हैं। ईमेल जमा करने की अधिकतम समय सीमा तीस मिनट है। यानी कि फिर भी जो है पाँचवें घंटे में भी अगर आप जमा नहीं करवाते हैं, कर पाते हैं और सेम प्रॉब्लम होता है तो आप जो है ईमेल के थ्रू भी जो है अपना आंसर शीट जो है अपलोड कर सकते हो, उनको भेज सकते हो। और इसके लिए जो है पाँच घंटे के बाद जो है आधा घंटा और मिलेगा ईमेल के थ्रू अपना आंसर शीट भेजने के लिए। उसके बाद जो है ऐसे सभी मामले ईमेल जमा करने और तीन प्लस वन घंटे के बाद देरी की जमा करने की समीक्षा समिति द्वारा जाँच की जाएगी और उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन समीक्षा के निर्णय के आधार पर किया जाएगा। छात्र ध्यान दें कि इस तरह के सभी देरी से संबंधित थ्री प्लस वन घंटे से अधिक के परिणाम घोषित होने में देरी हो सकती है। यानी कि इसमें यह कहा गया है कि आप चार घंटे से ज़्यादा समय लेते हो तो आपका जो है, जो एग्जामिनेशन ब्रांच का जो समिति होगा, वहाँ पे जो है आपको देखा जाएगा कि सही रीजन है, इन्होंने जो है सही रीजन के कारण जो है इन्होंने देरी से अपलोड किया, यानी कि इनका जो है इंटरनेट चल नहीं रहा था या फिर जो और भी कई प्रॉब्लम है वो नहीं हो रहा था। और अगर आपका सही होगा तो आपका जो है जो रिजल्ट होगा वो सही सही समय पे डिक्लेयर कर दिया जाएगा। अगर नहीं होगा तो आपके रिजल्ट में जो है डिले हो सकता है, ये जो है इसमें कहा गया है। दिव्यांग छात्रों के लिए जो है टोटल चार घंटे का होगा, उसके बाद जो है एक घंटा उन्हें मिलेगा जो है क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना, स्कैन करना, अपलोड करना, और उसके बाद भी जो है वो अपलोड नहीं कर पाते, उन्हें और एक्स्ट्रा जो है साठ मिनट यानी एक घंटा मिलेगा, यानी कि टोटल इन्हें जो है छः घंटे का जो है मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे समय बताया गया है, इतने समय में जो है परीक्षा का समय है, उसके बाद इतने बजे तक चलेगा। स्कैन करने और जमा करने के लिए जो है आपको इतना एक घंटा लगभग जो है दिया जाएगा, उसके बाद जमा का अतिरिक्त समय जो है एक घंटा दिया जाएगा। फिर जो है अगर आप नहीं कर पाते तो आधा घंटा जो है आपको ईमेल के थ्रू जो है करने के लिए दिया जाएगा। तो ये देख सकते हो, ये जो है मॉर्निंग का था, ये इवनिंग का जो है सेम टू सेम है। तो इसी प्रकार से करना है आपको। फिर जो है बारहवां, कृपया अपनी उत्तर पुस्तिका पीडीएफ केवल डीयू के पोर्टल पर जमा करें, क्योंकि यह आपके विषय और विवरण के साथ एक मैप किया गया पोर्टल है। यदि आप समय सीमा के भीतर पीडीएफ अपलोड करने में विफल रहते हैं तो केवल उस स्थिति में पीडीएफ के विषय विशिष्ट ईमेल आईडी पर निर्देश समय सीमा के अंदर ही भेजे। यानी कि इसमें यह कहा गया है कि आपको जो है, जो आप रजिस्ट्रेशन करोगे ओपन बुक एग्जामिनेशन का जो पोर्टल दिया गया है, जो कि हमने सबसे पहले ही बताया था, उसी पे आपको जो है अपना आंसर शीट अपलोड करना है और वहाँ पे नहीं अपलोड हो पाता है तो आपको जो है ईमेल के थ्रू जो है अपने अपलोड करना है ईमेल के थ्रू। तो इसका जो है ध्यान रखें, ये जब काम नहीं करेगा तभी जो आपको जो है करना है। यदि आपने डीयू के पोर्टल पर पहले ही पीडीएफ जमा कर दिया है और तो कृपया ईमेल ना भेजें। ईमेल आईडी पर भेजी गई पुस्तिकाओं का मूल्यांकन केवल यह जांचने के बाद किया जाएगा कि उत्तर पुस्तिका डीयू के पोर्टल पर अपलोड नहीं की गई है, क्योंकि यह केवल एक संकट प्रबंधन समाधान है। यानी कि इसमें यह कहा गया है कि आपने जो है अपने डीयू पोर्टल पर जो ओपन बुक एग्जामिनेशन का जहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेंगे, वहाँ पे अगर आपने अपलोड कर दिया है अपना आंसर शीट, तो दोबारा जो है आप ईमेल के थ्रू जो है आपको आंसर शीट अपलोड नहीं करना है। और यही इसमें कहा गया है कि अगर आप दोबारा करते हो तो इसमें जो है आपके जो है नुकसान हो सकता है। और यही चेक किया जाएगा वहाँ कि आपने जो है पोर्टल पे अपलोड किया है, उसके बाद जो है दोबारा तो अपलोड नहीं किया, अगर अपलोड करेंगे तो आपको जो है इसमें दिक्कत हो सकता है। तो इसका ध्यान रखिएगा, अगर आपने एक जगह अपलोड कर दिया है तो दूसरे जगह जो है आपको नहीं करना है। चौदहवां जो है, विषय विशिष्ट ईमेल आईडी के अलावा अन्य किसी ईमेल आईडी पर भेजी गई उत्तर पुस्तिकाओं को स्वीकार नहीं किया जाएगा। यानी कि जो ईमेल आईडी एसओएल की तरफ से थर्ड सेमेस्टर के लिए रिलीज़ किए जाएंगे अलग अलग कोर्सेज़ के, उन्हीं पे आपको जो है अपना आंसर शीट अपलोड करना है, इसके अलावा किसी दूसरे पे नहीं करना है। तो इसका जो है ध्यान रखिएगा, दूसरे पे करते हैं तो ये जो है मान्य नहीं होगा। पंद्रहवां जो है, विश्वविद्यालय अधिसूचनाओं के माध्यम से परीक्षा के संबंध में समय समय पर जारी शेष दिशा निर्देश का भी पालन किया जाएगा। यानी कि इसमें यही कहा गया है कि जो समय समय पे जो है नोटिफिकेशन एसओएल की तरफ से जारी किया जाता है उसका जो है पालन किया जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको जो है ये गाइडलाइंस के बारे में पता चल गया होगा थर्ड सेमेस्टर के। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल पे नए हैं चैनल को भी SCRIBE जरूर कर लीजिएगा। और साथ में जो है आपको Instagram का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पे आप जो है हमें कभी भी जो है कोई भी सवाल हो तो आप वहां पे फॉलो करके हमसे जो है पूछ सकते हो। बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।